नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। भारतीय cricketer rishabh pant की सेहत को लेकर इस वक्त देश भर में दुआओं का सिलसिला जारी है। बीते कल जिस तरीके से rishabh pant एक गंभीर हादसे का शिकार हुए, जी हां, आपको बता दें कि rishabh pant अपनी गाड़ी में मौजूद थे और उनकी गाड़ी किस तरीके से सफर के दौरान यहां पर जो गंभीर हादसा देखने को मिला देहरादून में, जिसके चलते rishabh pant की हालत काफी ज्यादा गंभीर भी बताई गई। फिलहाल देखा जाए तो सर्जरी हो चुकी है और rishabh pant की हालत पर यहां पर तमाम वरिष्ठ नेताओं के साथ साथ यहां पर उनके चाहने वाले दुआएं मांगते हुए नजर आ रहे हैं कि वह जल्द से जल्द ठीक हो जाएं और अपने घर वापस लौटें। और इसी बीच देखा जाए तो rishabh pant की सेहत को लेकर डॉक्टर्स लगातार अपडेट्स भी जारी कर रहे हैं, लेकिन इसी बीच एक बेहद बड़ी खबर भी सामने आ चुकी है। जी हाँ, जानकारी के लिए आपको बता दें कि कहीं ना कहीं rishabh pant की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं। उत्तराखंड में हादसे का शिकार हुए टीम इंडिया के cricketer rishabh pant का इलाज इन दिनों देहरादून के एक हॉस्पिटल में चल रहा है। rishabh pant के माथे, दाहिने घुटने, दाहिनी कलाई और टखने के साथ साथ कई जगह चोटें आई हैं। राहत भरी खबर ये है कि अब वह खतरे से बाहर हैं और अस्पताल के डॉक्टर्स की कड़ी निगरानी में बने हुए हैं। आपको बता दें कि हादसे की जांच के उद्देश्य से फॉरेंसिक टीम भी शनिवार को हादसे वाली जगह पर पहुंची और ऐसे में देखा जाए तो वहां पर उत्तराखंड के डीजीपी ने rishabh pant के हादसे से जुड़ी कई जानकारियां भी दे दी हैं। अब यहां पर कई बड़े आरोप लग रहे हैं rishabh pant पर। देखा जाए तो यहां पर ये आरोप भी लग रहा है कि वे तय स्पीड से अधिक पर गाड़ी चला रहे थे। डीजीपी अशोक कुमार से हाल ही में कुछ सवाल किए गए और उन्होंने यहां पर जवाब भी दिए हैं। उनसे ये सवाल भी किया गया कि क्या इसे आप overspeedingcase की तरह देख रहे हैं। उन्होंने कहा साफ तौर पर कि सिंपल स्लिपिंग केस है ये। देखा जाए तो यहाँ पर उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया है, डीजीपी का कहना रहा कि मेरे अधिकारियों ने मुझे ओवर स्पीडिंग को लेकर ऐसा कुछ भी नहीं बताया। rishabh pant को गाड़ी चलाते समय झपकी आ गई थी, जिसकी वजह से ये सड़क दुर्घटना हुई थी। इससे पहले rishabh pant ने शुक्रवार को हादसे के बाद यही बताया था कि उन्हें अचानक से झपकी आ गई थी, जिसके बाद उनकी गाड़ी सड़क किनारे बने डिवाइडर से टकरा गई। इतना ही नहीं, डीजीपी ने उनका हेल्थ अपडेट भी दिया। उन्होंने कहा कि अभी उनकी हालत सामान्य है, कई गंभीर चोटें नहीं मिली हैं, लेकिन डॉक्टर्स की कड़ी निगरानी में हैं। और ऐसे में देखा जाए तो rishabh pant एक हादसे में देखा जाए तो बाल बाल बचे हैं। मालूम हो कि उनकी लग्जरी कार शुक्रवार के तड़के दिल्ली देहरादून राजमार्ग पर सड़क के डिवाइडर से टकरा गई, जिसके बाद उनकी गाड़ी धूं धूं करके जलती हुई नजर आई। ऐसे में देखा जाए तो पुलिस का कहना यही रहा कि 25 वर्षीय rishabh pant के सिर, पीठ और पैरों में चोटें आई हैं। आपको बता दें कि उत्तराखंड के हरिद्वार जिले में तक, तकरीबन सुबह पांच बजकर तीस मिनट पर यह दुर्घटना हुई थी। फिलहाल देखा जाए तो rishabh pant के खिलाफ यहां पर ओवर स्पीडिंग का केस चल सकता है और यहां पर ये दावे किए जा रहे हैं। अब देखना होगा कि rishabh pant कब जल्द से जल्द जब ठीक हो जाएंगे तो आखिरकार यहां पर क्या कुछ अहम फैसले लिए जाएंगे। फिलहाल देखा जाए तो देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी जो हाल ही में अपनी मां को खो दिए हैं, उन्होंने rishabh pant की मां से बातचीत की है फोन पर और कई ऐसे सेलिब्रिटीज हैं उनसे मिलने भी पहुंच रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट।
हम, मैं और अनिल साहब यहाँ आए हुए थे तो हमारा ये उत्तरदायित्व बना कि हम, हमें पता लगा कि ऋषभ जी हॉस्पिटल में है, तो एज कॉमन नागरिक मैं और अनिल साहब उनको देखने आए, उनकी माता जी से मिले। He is much better, his spirits are very high और सबकी दुआएं, पूरे हिंदुस्तान की दुआएं उनके साथ हैं, तो जल्दी ठीक होंगे।
बिल्कुल, आ, बस आ, जोश में है और मुझे लगता है कि कंप्लीटली जो जो हमें फिक्र थी वो बिल्कुल नहीं है, तो he should be fine.
हाँ, हाँ,
I think he should be fine,
sir surgery वगैरह भी कुछ हुई है उनकी मदर?
ये सब तो मेडिकल बुलेटिन वाले आपको बताएंगे, हम तो सिर्फ मैंने बताया कि ऐसे, but he is fine, he is in good spirits, fighter हैं वो,
is fine. Mother से उनकी बात आपकी हुई है? और मम्मी से बात हुई, मेरे घर से रिश्तेदार भी थे, उनसे भी बात मुलाकात हुई, सब अच्छे हैं, सब ठीक है।
रिश्तेदार भी बहनें भी थी, अच्छे हैं वो, हमने हंसाया थोड़ा सा उनको, हाँ तो मुश्किल होता,
अच्छा।
बहुत बहुत हंसाया।
हाँ बहुत हंसाया।
सर आपसे मिलकर उनको कैसा लग रहा था?
सर
मतलब आप लोग सुपरस्टार्स हैं तो ऑब्वियसली खून तो बढ़ जाता है, लेकिन मेडिकली।
हम तो एज, हम तो एज फैंस गए, एज फैंस गए हम सुपर,
हाँ, फैन, मैं फैन हूँ बहुत बड़ा, अनुपम जी भी फैन है,
बहुत हमने कहा जी जाना चाहिए हमको, हम ऐसे ही पूछते पूछते चले गए, नीचे लॉबी में बैठे रहे पंद्रह मिनट हमने, तो फिर किसी डॉक्टर ने हमको पहचाना, मतलब हमने मास्क वास्क लगाए थे तो, तो फिर हम उनको गए।
ब्राइटेस्ट
और मुझे लगता है कि ऐसे मौके पर जाना जरूरी होता है कि ढाढ़स बनाने, प्रोटोकॉल का हिसाब रखते हुए, हमने हॉस्पिटल प्रोटोकॉल का हिसाब रखते हुए we just met and we are happy and we wish him happy
and we आई जो, जो भी देख रहे हैं ये मैं चाहूंगा कि आप सब आ, दुआ करें, प्रे करें, आ, प्रार्थना करें, and so that he recovers and he is on the ground and we see him playing.
and also And also this is a great op- uh, this is an opportunity I we as responsible citizens take that please drive uh, carefully, खासकर यहाँ फॉग होती है रात को, और आप सबको नव वर्ष की शुभकामनाएं।
थैंक यू सर। आप सेलिब्रेट करने के लिए आए थे न्यू ईयर कब?
नहीं नहीं, हम अपने आप को शुद्धिकरण के लिए।